हेलो दोस्तों, सभी को navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। माता रानी सभी की मनोकामनाएँ पूर्ण करें। और दोस्तों, आज की जो रेसिपी है ना, वो स्पेशल vrat वाली ही रेसिपी है। माता रानी के vrat में आप इसे बनाइए, बहुत अच्छी लगती है। तो आज जो हम बनाएँगे ना, वो है साबूदाना की टिक्की। बहुत ही क्रंची बन करके तैयार होती हैं। तो आइए दोस्तों, बनाना स्टार्ट करते हैं साबूदाना की टिक्की। तो देखिए, हमने तीन कप साबूदाना लिया है, तीन कप भर के साबूदाना। तो इसमें हम जितना हमने साबूदाना ऐड किया ना, उतना ही हम पानी इसमें ऐड करेंगे, मतलब तीन कप साबूदाना, तीन कप पानी। तो चलिए अभी इसे हम दो घंटे के लिए भिगो करके रख देते हैं ऐसे ढक करके। और देखिए, जब तक साबूदाना भीगेगा तब तक हम ये दो कप हमने लिए मूंगफली के दाने, इन्हें हम क्या करेंगे, ड्राई रोस्ट कर लेंगे, जिससे कि इनका छिलका आराम से उतर जाए। तो देखिए, गैस को हमने ऑन कर दिया है, पैन में ऐड कर दिए हैं मूंगफली के दाने। और हाँ, जिस कप से हमने साबूदाना लिया है ना तीन कप, उसी कप से दो कप मूंगफली के दाने भी लिए हैं। और देखिए, जब इस तरह से थोड़ी देर में हल्के हल्के कलर चेंज हो जाए ना दाने के, तो अब इनका छिलका इस तरह से देखिए, जब हम हाथ से मसलेंगे तो छिलका अपने आप अलग होने लगेगा। तो समझ जाइए दाने भुन गए हैं। गैस को ऑफ कर दीजिए और इन्हें निकाल लीजिए अलग बर्तन में। और देखिए, दाने जब ठंडे हो जाए ना, हल्का ठंडे हो जाए, तभी आप इसे इस तरह से मसलें हाथ से। अगर गरम-गरम करेंगे तो हाथ जल जाएँगे। तो देखिए, हमने दाने जल्दी से फटाफट मसल कर छिलके अलग कर दिए। इस तरह से देखिए, आपने अक्सर देखा होगा मम्मी लोग करती है ना, मतलब छिलके उलके हटाने के लिए, बस उसी तरह से आपको करना है, छिलके अलग कर देने हैं और दाने दाने अलग कर देने हैं। तो देखिए, दाने और छिलके हमने अलग कर दिए हैं। तो चलिए अभी इन्हें हम ग्राइंड कर लेते हैं मिक्सी में। और ये देखिए, बढ़िया से एकदम बारीक हमने ग्राइंड किया है, देखिए, है ना। बस इसी तरह से ही आपको मिक्सी में ग्राइंड करना है। और अब हम क्या करेंगे, देखिए दो घंटे हो गए हैं तो साबूदाना भी बढ़िया से फूल गया है। ये देखिए, पानी बिल्कुल सूख गया है, पानी बिल्कुल भी नहीं है इसमें। तो क्वांटिटी का आप थोड़ा सा ध्यान रखें, तीन कप साबूदाना, तीन कप पानी ऐड करें। और देखिए, साबूदाना ना दो घंटे में कितना बढ़िया से फूल गया। हाथ से दबाने से देखिए इसका दाना आराम से फूट रहा है। और अब हम फटाफट क्या करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे ग्राइंड किए हुए peanuts, मतलब मूंगफली के दाने। देखिए पूरा ऐड कर देंगे इसमें। और देखिए, अब दो कप हम इसमें उबले मैश किए हुए आलू ऐड करेंगे। ये देखिए, इन्हें हमने ना कद्दूकस कर लिया था आलू उबालने के बाद। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर और हरी धनिया इसमें ऐड कर देंगे। हरी धनिया थोड़ी सी ज़्यादा भी हो तो अच्छी लगेगी। और साथ में हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक इंच अदरक का टुकड़ा, लेकिन अदरक का टुकड़ा ऐसे नहीं ऐड करना है, इसे कद्दूकस कर लेंगे इस तरह से। और अगर आपके पास वो मार्केट वाला अदरक पेस्ट है ना, तो वो इसमें बिल्कुल भी मत डालिएगा, क्योंकि भाई vrat वाली टिक्की बना रहे हैं ना। और देखिए, चार हरी मिर्च हैं, उसमें भी हम इसी तरह से कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए फटाफट। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच भर के नमक। देखिए, सारी क्वांटिटी आपको एकदम सही बताई है, परफेक्ट बताई है।
बिल्कुल भी मतलब कम ज़्यादा नहीं है, बहुत ज़्यादा तीखा भी नहीं होगा, ना बहुत कम तीखा होगा, बहुत ज़्यादा नमक भी नहीं होगा, ना बहुत कम नमक, मतलब सारी चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट हैं। इसलिए अगर आप बनाएं तो बस इसी तरह से आप क्वांटिटी का थोड़ा सा ध्यान रखें। और देखिए साथ में हमने थोड़ी सी मेवा ली है, किशमिश, काजू और बादाम। काजू और बादाम को देखिए हमने हल्के छोटे साइज में कट कर लिया है। अब क्या करेंगे, हाथ में थोड़ा सा साबूदाना लेंगे, जितनी बड़ी आपको टिक्की बनानी है उसी के अकॉर्डिंग आप साबूदाना हाथ पे ले लीजिए और इसमें बीच में आप थोड़ी सी मेवा रख दीजिए। जैसे आप वो नहीं कचौड़ी भरते हैं उस तरह से आपको बस दो किशमिश, दो से तीन किशमिश, थोड़ी सी काजू, थोड़ी सी बादाम बीच में रख देंगे, बहुत ज़्यादा भी नहीं रखेंगे बस। और इसे क्या करेंगे, जैसे आप कचौड़ी बंद कर देते हैं ना ऐसे, इस तरीके से हम टिक्की को बंद कर देंगे, मतलब साबूदाना को ऊपर कर देंगे मेवा के। ये देखिए इस तरह से बस। अब इसे हम हाथ से कर लेंगे रोल। और ये मेवा है ना, हमने अंदर इसलिए रखी क्योंकि अगर हम इसमें एक साथ मिला देते तो किशमिश जल जाती तलते समय, मेवा थोड़ा सा मतलब ज़्यादा ही भुन जाती, इसलिए इसके अंदर रख दिए। मेवा भी अच्छे से भुन जाएगी और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा टिक्की का। खाते समय मतलब अंदर से मेवा जिसके भी मुंह में जाएगी उसे तो मज़ा ही आ जाएगी। तो देखिए इसी तरह से सारी टिक्कियाँ बना करके तैयार कर लेंगे। देखिए कुछ टिक्की हमने बना ली हैं और जो थोड़ी सी है वो बाद में बनाएंगे, इन्हें अभी तलेंगे, लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, इसके लिए बना लेंगे चटनी। तो देखिए तीन टमाटर लिए हैं, छः सात हरी मिर्च और थोड़ी सी हरी धनिया। तो देखिए जार में हम क्या करेंगे, टमाटर को काट लेंगे बड़े बड़े साइज में और इसी में हरी मिर्च को भी ऐसे दो पीस में कट करके डाल देंगे। धनिया को हाथ से तोड़ के डाल देंगे, धनिया को काटने की ज़रूरत तो है नहीं। बस देखिए ऊपर की डंडी हटाई और धनिया को तोड़ दिया। एक इंच अदरक डाल दीजिए, आधा चम्मच जीरा डाल दीजिए और एक छोटा चम्मच डाल दीजिए नमक। एकदम परफेक्ट क्वांटिटी आपको बताई है चटनी की। चलिए अभी ग्राइंड कर लेते हैं। और लीजिए भाई फटाफट मिक्सी में हो गई ग्राइंड, क्योंकि मिक्सी में टाइम तो लगता नहीं है। तो भाई चटनी भी बन करके तैयार हो गई। चलिए अब हम टिक्की क्या करेंगे, सेक लेंगे। तो देखिए तेल हमने रख दिया है गर्म होने के लिए और तेल हमने इसमें सूरजमुखी का ऐड किया है। vrat में सूरजमुखी या मूंगफली का तेल खाया जाता है, या तो आप देसी घी में तल लीजिए, लेकिन भाई देसी घी जरूरी नहीं सभी के पास <laughs> बहुत ज़्यादा अवेलेबल हो, इसलिए आप सूरजमुखी का तेल या मूंगफली का तेल vrat में यूज करें। तो हम यहाँ पे सूरजमुखी का तेल यूज कर रहे हैं। और देखिए तेल गर्म होने के बाद आप पता कैसे करेंगे वो भी बता दिया है। साबूदाना का छोटा सा मतलब एक दाना ले लीजिए और इसे तेल में डाल दीजिए। अगर वो ऊपर आ जाए तैर के तो समझ जाइए तेल बढ़िया से गर्म हो गया, मतलब टिक्की तलने के लिए फटाफट उसमें डाल दीजिए साबूदाना की जितनी भी टिक्की आपने बनाई, मतलब जितनी भी नहीं, जितनी कढ़ाई में आ जाए, छः सात आठ जो भी आ जाए आपकी कढ़ाई के अकॉर्डिंग। हमारी कढ़ाई में उस छः सात जो भी आ जाएंगी उतनी हमने डाल दी। और देखिए दोनों साइड से भून लेंगे और हाई फ्लेम पे नहीं भूनेंगे, ना ही लो फ्लेम पे भूनेंगे, इन्हें हम भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो देखिए मीडियम फ्लेम पे बढ़िया सी भुनती हैं, लो फ्लेम पे बहुत टाइम लगता है sabudana tikki भूनने में। तो मीडियम फ्लेम पर जब इस तरह से भूनते भूनते मतलब हो जाए कलर आपका हल्का सा ब्राउन, समझ जाइए बढ़िया सी टिक्की भुन गई है, अंदर तक अच्छे से भुन गई है। इन्हें निकाल लीजिए आप अलग प्लेट में।
और फ्लेम को जब टिक्की निकालें ना उस टाइम कर दीजिए एकदम लो, वरना टिक्कियाँ आपकी ज़्यादा ही भुन जाएंगी। तो अब हम क्या करेंगे, जो बची हुई टिक्की हैं उन्हें भी हम पैन में डाल देंगे इस तरह से, और इनका भी कलर चेंज होने तक दोनों साइड से भून लेंगे। और फ्लेम मीडियम ही रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है, इस बात का ध्यान रखें। हाई फ्लेम पर मत भूनिएगा, अंदर तक नहीं भुनेंगी। तो चलिए इन्हें भी निकाल लेते हैं अलग प्लेट में। और लीजिए भाई, फटाफट हमारी साबूदाना की टिक्की बन करके तैयार है। तोड़ के आपको दिखाते हैं, ये देखिए बढ़िया सी अंदर तक पकी हुई है। देखिए मेवा भी मतलब दिख रही है जो हमने बीच में रखी हुई थी ना, ये देखिए। और दोस्तों ये साबूदाना की टिक्की ना बहुत ही क्रंची लगती है, गरम-गरम इन्हें खाइए। और अगर ठंडी हो जाए ना तो इन्हें दोबारा से हाई फ्लेम पे उसी ऑयल में गरम कर लीजिए और चटनी के साथ इनका मज़ा लीजिए, बहुत अच्छी लगती हैं। लेकिन हाँ, खाने से पहले माता रानी को भोग ज़रूर लगा दें, जो भी vrat में खाएं उसका भोग ज़रूर लगाएं। और सभी दोस्तों को एक बार फिर से navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं।